हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बिहार के प्राचीन इतिहास भाग टू बताऊंगा। एक से पचास तक मैंने बिहार के प्राचीन इतिहास का एक सीरीज जारी कर दिया हूं और भी मैं बिहार के स्वतंत्रता संग्राम से सीरीज पाँच सीरीज जारी कर चुका हूं। पहले उन चैनल में आप देख सकते हैं। और ब्रिटिश इंडिया से संबंधित, बिहार से जो संबंधित, उसका भी एक एक जो पार्ट है वो उस चैनल में है। तो आज दूसरा पार्ट शुरू करते हैं और इसको जो कि ये होगा इक्यावन से सौ तक। और ये सीरीज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि B P S C, C D P O free या बी एस एस, कम से कम ये जो स्टैंडर्ड लेवल के जो एग्ज़ाम है इसमें इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अंत तक देखें, अगर पसंद आए तो लाइक्स कर दें, नए लोग सब्सक्राइब कर दें और अगले सीरीज सुनने के लिए आप बेल आइकन ज़रूर दबा दें क्योंकि नए जो भी वीडियो इस सीरीज से आएंगी वो आप सुन सकते हैं। तो शुरू करते हैं। इक्यावन नंबर, चीनी यात्री इत्सिंग बिहार का भ्रमण कब किया था? तो यह सातवीं शताब्दी का दूसरा चीनी यात्री था। इत्सिंग ने लगभग छह सौ तिहत्तर ईसा ईस्वी से लगातार दस वर्षों तक नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की। उसने विक्रमशिला महाविहार के संबंध में भी वर्णन किया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चीनी यात्री इत्सिंग बिहार का भ्रमण कब किया था? तो छह सौ तिहत्तर ईस्वी में। अब बावनवें नंबर की ओर आते हैं। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन बुद्ध के महापरिनिर्वाण के 236 वर्षों के बाद अशोक के शासनकाल में दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र में हुआ था। इसकी अध्यक्षता प्रसिद्ध विद्वान मोगलीपुत्र तिस्स ने की थी। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी नंबर, पाटलिपुत्र हो जाएगा। मगध के किस परवर्ती सम्राट के शासनकाल में चीनी राजदूत वांग हेंग से भारत की यात्रा की? तो इसका क्या हो जाएगा? आदित्य सेन के शासनकाल में चीनी राजदूत वांग हुएन तसे ने भारत की यात्रा की। आदित्य सेन माधव गुप्त का पुत्र एवं उत्तराधिकारी था। उसने हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात उत्तर भारत में उत्पन्न राजनीतिक अर्थ अव्यवस्था से लाभ उठाते हुए एक बड़े भूभाग पर अपना अधिकार कर लिया। उसने तिब्बत के प्रभुसत्ता से बिहार को मुक्त कराया। तो इसका आंसर जो क्या होगा तिरपन का, ये चार होगा। अब चौवन नंबर देखते हैं। मौर्यकालीन चामर ग्राहिणी अच्छी कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मौर्यकालीन पाटलिपुत्र से प्राप्त दो यक्ष मूर्तियां तथा दीदारगंज पटना से प्राप्त चामर ग्राहिणी यक्षिणी की मूर्तियां मौर्य चित्रकला के उदाहरण हैं। इसे स्त्री रत्न का नाम भी दिया गया। तो आंसर क्या हो जाएगा? दीदारगंज पटना से, पटना से हो जाएगा। अब पचपन नंबर देखते हैं क्या है।
हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? हर्यक वंश का अंतिम शासक नागदशक था, जिसको पदच्युत करके काशी के गवर्नर शिशुनाग ने 412 ईस्वी पूर्व में शिशुनाग राजवंश की स्थापना की। शिशुनाग ने वैशाली को अपनी राजधानी बनाया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हर्यक वंश का अंतिम शासक नागदशक था। चीनी यात्री फाह्यान कितने समय पाटलिपुत्र में रहा था? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाह्यान भारत भ्रमण पर आया था। इसका उद्देश्य बौद्ध पांडुलिपियां प्राप्त करना था। वह 411 ईस्वी में पाटलिपुत्र आया था तथा पाटलिपुत्र के गौरव का वर्णन किया। यहाँ फाह्यान ने तीन वर्ष तक संस्कृत का अध्ययन किया। तो आंसर क्या हो जाएगा? इसका छः महीने हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य है जो कि फाह्यान कितने समय तक पाटलिपुत्र में रहा था? सॉरी, इसका जो हो जाएगा, इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा तीन साल हो जाएगा। कितना हो जाएगा? तीन साल हो जाएगा इसका। संतावन नंबर, राजगीर में दुर्ग तथा स्तूप की स्थापना किस मगध के शासक ने की थी? मगध की राजधानी राजगृह का निर्माण महागोविंद नामक वास्तुकार ने किया था, जो बिंबिसार के दरबार में रहता था। राजगृह में दुर्ग तथा स्तूप की स्थापना मगध के शासक अजातशत्रु ने की थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? अजातशत्रु। वज्जी संघ के लिच्छवियों को पराजित करने वाला मगध का शासक कौन था? तो इसके चर्चा सुन लेते हैं, उसके बाद आंसर इसमें पता चल जाएगा। अजातशत्रु का पहला युद्ध कौशल के साथ हुआ। अजातशत्रु का दूसरा युद्ध वैशाली से हुआ, जो ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता। उसने अपने एक मंत्री वस्सकार की मदद से वज्जी संघ में पहले फूट डलवाई और फिर नए साजो सामान के साथ आक्रमण किया। वैशाली पर आक्रमण में सुविधा के लिए उसने पाटलिपुत्र में एक सैनिक छावनी का भी निर्माण किया था, जो बाद में मगध की राजधानी बना। वैशाली से हुए युद्ध में अजातशत्रु विजयी हुआ एवं मगध की सत्ता और भी मजबूत हुई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अजातशत्रु हो जाएगा। वज्जी संघ के लिच्छवियों को पराजित करने वाला मगध का शासक कौन था? अजातशत्रु। अब कण्व वंश की सत्ता किसने समाप्त की थी? तो कण्व वंश की सत्ता किसने समाप्त की? आंध्र सातवाहनों ने। कण्व वंश की सत्ता समाप्ति आंध्र सातवाहनों ने तीस ईसा पूर्व में की। वासुदेव कण्व वंश का प्रवर्तक था। कण्व वंशी शासकों शुंगों के उत्तराधिकारी थे। वासुदेव द्वारा प्रवर्तित राजवंश में कुल चार शासक हुए। वासुदेव जिसने नौ वर्ष तक शासन किया, उसके बाद उसका पुत्र भूमि मित्र, तत्पश्चात उसका पुत्र नारायण और अंत में सुशर्मा, जिसे सातवाहन वंश के प्रवर्तक सीमित सिमुक ने पदच्युत कर दिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। साठ नौ, कण्व वंश का संस्थापक कौन था? तो कण्व वंश का संस्थापक वासुदेव था। इसके बारे में जान लेते हैं। शुंग वंश के अंतिम सम्राट देवभूति की हत्या करके उसके आमात्य वासुदेव ने पचहत्तर ईसा पूर्व में कण्व राजवंश की नींव डाली। वासुदेव पाटलिपुत्र के द्वारा परिवर्तित राजवंश में कुल चार राजा हुए, ये तो पहले ही बताया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कण्व वंश का संस्थापक वासुदेव। शुंग वंश के पतन के बाद मगध किस वंश का शासन स्थापित हुआ? तो शुंग वंश के पतन के बाद मगध पर कण्व वंश का संस्थापक शासन स्थापित हुआ। शुंग वंश के अंतिम शासक देवभूति की हत्या करके आमद अमात्य वासुदेव ने पचहत्तर ईसा पूर्व में कण्व राजवंश की नींव डाली। कण्व वंश का शासन पचहत्तर ईसा पूर्व से तीस ईसा पूर्व तक रहा। तो आंसर क्या हो जाएगा? कण्व वंश। पाटलिपुत्र के नगर निर्माण तथा सुंदरता का वर्णन किसने किया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। इसने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्ययुगीन समाज एवं संस्कृति के विषय में लिखा है। पाटलिपुत्र के नगर निर्माण तथा सुंदरता का वर्णन मेगास्थनीज ने किया। तो आंसर क्या हो जाएगा? मेगास्थनीज। मगध में प्रथम ब्राह्मण राज्य स्थापित किसने किया था? तो पुष्यमित्र ने किया था। इसके बारे में जान लेते हैं। मगध मगध में प्रथम ब्राह्मण राज्य पुष्यमित्र शुंग ने किया था। पुष्यमित्र शुंग जिसने मगध राज्य पर शुंग वंश की नींव एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में डाली। कौन सा जाति का था? ब्राह्मण जाति का था। शुंग शासकों ने अपनी राजधानी विदिशा में स्थापित की। अंतिम मौर्य सम्राट बृहदत्त की हत्या करके उसने सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ चौरासी ईसा पूर्व से एक सौ इक्यावन ईसा पूर्व तक राज्य किया। पुष्यमित्र शुंग ने अनेक युद्धों में विजय प्राप्त की और अपने शासन काल में उसने दो अश्वमेध यज्ञों का आयोजन किया था। तो ये पूछ सकता है परीक्षा में कि दो अश्वमेध यज्ञों का का आयोजन किसने किया? पुष्यमित्र शुंग ने। महान संस्कृत व्याकरण पतंजलि अश्वमेध यज्ञों में उसके पुरोहित थे। मौर्य सम्राट अशोक के द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के फलस्वरूप ह्रास को प्राप्त हुए हिंदू धर्म का पुष्यमित्र शुंग ने पुनरुत्थान किया था। तो इसका ये हो जाएगा। अब चौसठ नंबर देखते हैं। किस शुंग शासक ने पाटलिपुत्र में स्थित कुक्कुट राम विहार को तीन बार नष्ट करवाने का प्रयास किया था? यह पुष्यमित्र नहीं हो जाएगा। तो पुष्यमित्र ने ब्राह्मण धर्म का पुनरुद्धार तथा बौद्धों के साथ उत्पीड़क और आक्रामक व्यवहार किया। कुछ स्रोतों में उसे बौद्धों का पर अत्याचार का दोषी भी ठहराया जाता है, जिसकी पुष्टि अन्य स्रोतों से नहीं होती। इसके समय में एक लंबे समय के पश्चात ब्राह्मण धर्म का पुनः उत्कर्ष हो। तो आंसर क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। अब पैंसठ नंबर देखते हैं। महा महाजनपद युग में पावापुरी किस गणराज्य की राजधानी थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये मल्ल की थी। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपदों के अस्तित्व का उल्लेख बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय एवं जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में मिलता है। इन महाजनपदों में मगध सर्वाधिक शक्तिशाली था।
इन सोलह महाजनपदों में अस्मक एकमात्र महाजनपद था जो दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के तट पर स्थित था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व अर्थात गौतम बुद्ध के समय दस गणतंत्र भी स्थापित थे। गणतंत्र राज्यों में आठ वज्जी संघ के अंतर्गत थे तथा दो मल्ल संघ के अंतर्गत। मल्ल महाजनपद की राजधानी कुशीनगर तथा पावापुरी थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पावापुरी किस गणराज्य की राजधानी थी? तो मल्ल की। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल किसका बना था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद के अवशेष पटना के समीप कुम्हार गांव से मिले हैं, जिसे खोजने का श्रेय स्पूनर को है। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त महल मुख्यतः किससे बना हुआ है? लकड़ी का बना हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा? तीन, लकड़ी। बिहार के गया जिले के अफसर से प्राप्त अभिलेख में किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती? तो परवर्ती युग वंश के जानकारी मिलती है। तो बिहार के गया जिले में के अफसर से प्राप्त अभिलेख में परवर्ती वंश के, परवर्ती गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। कृष्णगुप्त जो 480 से 502 शासन रहा, इस वंश का संस्थापक माना जाता है। इस बात की पुष्टि अवसर अफसर अभिलेख से होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? परवर्ती गुप्त वंश। अब अड़सठ नंबर देखते हैं। किस युद्ध में हुए भारी तबाही तथा जान माल की हानि को देखकर अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उसने युद्ध नीति का त्याग कर धर्म नीति की घोषणा की थी? तो उनहत्तर है ये, तो उनहत्तर का बोल देता हूँ। तो उनहत्तर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा, कलिंग हो जाएगा। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध में भीषण नरसंहार और रक्तपाल ने अशोक को युद्ध के स्थान पर धम्म विजय की नीति अपनाने को प्रेरित किया। कलिंग युद्ध में हुए व्यापक नरसंहार ने अशोक को विचलित कर दिया, जिसके परिणामस्वरूप उसने शस्त्र त्याग की घोषणा कर दी। अड़सठ नंबर बता देता हूँ। मगध के परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? तो दो होगा, जीवित गुप्त द्वितीय। जीवित गुप्त द्वितीय परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम शासक था, जिसे वाक्पति राज के गौड़ गौड़वाहो चरित्र के अनुसार कन्नौज के शासक यशोवर्मन ने युद्ध में पराजित कर जीवित गुप्त द्वितीय की हत्या कर दी, इस वंश का अंत कर दिया। इस तरह आठवीं शताब्दी के मध्य में मगध यशोवर्मन के नियंत्रण में आ गया। तो आंसर क्या हो जाएगा? जीवित गुप्त द्वितीय। अंतिम शासक कौन था? उनहत्तर बता ही दिया। सत्तर नंबर बता देता हूँ। सर्वप्रथम मगध के किस शासक ने गिरिव्रज के अतिरिक्त वैशाली को भी अपना राजधानी बनाया? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? चार हो जाएगा, शिशुनाग। हर्यक वंश का अंतिम शासक नागदशक था, जिसको पदच्युत करके काशी के गवर्नर शिशुनाग ने 412 ईसा पूर्व में शिशुनाग राजवंश की स्थापना की। शिशुनाग ने गिरिव्रज के अतिरिक्त वैशाली को उसने अपनी दूसरी राजधानी बनाया। मगध पर शिशुनाग वंश का शासन 344 ईसा पूर्व तक रहा। काला शोक या काकवर्ण इस वंश का अंतिम शासक। आंसर क्या हो जाएगा इसका? शिशुनाग हो जाएगा।
बिहार के भागों में स्थित कौन सा महाजनपद में गणतंत्र था? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? दो हो जाएगा। सोलह महाजनपदों में बज्जी एक गणतंत्र था। यह आठ राज्यों का संघ था, जिसमें प्रमुख थे विदेह, लिच्छवी, यात्रिक एवं बज्जी। पहले राजवंश था, बाद में गणतंत्र की स्थापना हुई। इस संघ में तीन राजवंश लिच्छवी, वज्जी, विदेह शक्तिशाली संघ थे। इनमें लिच्छवियों की राजधानी कहाँ थी? वैशाली थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बज्जी हो जाएगा, जो गणतंत्र था। अब बहत्तर नंबर देखते हैं। नालंदा में अवस्थित भारतीय विश्वविद्यालयों में फाहियान किसके शासन के दौरान आया था? तो किसके शासन के दौरान आया था? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या द्वितीय। नालंदा में अवस्थित भारतीय विश्वविद्यालयों में फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान 411 ईस्वी में आया था। फाहियान चीनी यात्री था और भारत आने का उसका उद्देश्य था बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन तथा प्रमुख बौद्ध स्थानों को देखना। यहाँ फाहियान ने तीन वर्ष तक संस्कृत का अध्ययन किया। फाहियान ने मध्य प्रदेश का वर्णन किया है। प्रमुख वर्णन इस प्रकार है जो किया है मध्य प्रदेश का। यह ब्राह्मणों का देश था, मृत्यु दंड नहीं सिर्फ आर्थिक दंड दिया जाता था। जीवित प्राणी की हत्या, मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन का प्रयोग नहीं किया जाता था। चांडालों तथा क्रय विक्रय कौड़ियों का उल्लेख किया है। तो ये आंसर क्या हो जाएगा इसका? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। भारत के महान ज्योतिषाचार्य आर्यभट्ट का बिहार के किस नगर से गहरा संबंध है? तो किससे गहरा संबंध है? पाटलिपुत्र से। हर्षवर्धन ने किसे मगध के क्षेत्र में अपना प्रतिनिधि बनाया? तो हर्षवर्धन ने माधव गुप्त को मगध के क्षेत्र का अपना प्रतिनिधि बनाया था ताकि गौड़ के शैव राजा शशांक के किसी भी आक्रमण से बचा जा सके। माधव गुप्त मगध में उसके प्रतिनिधि के रूप में शासन करता था। अप्सर लेख से पता चलता है कि उसके अनेक शत्रुओं पर विजय प्राप्त की थी। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? चौहत्तर का चार हो जाएगा। पचहत्तर नंबर देखते हैं। हर्षवर्धन के समय बिहार राज्य में कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था? तो हर्षवर्धन के समय बिहार राज्य में नालंदा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था। इस विद्यालय, इस विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त प्रथम के शासनकाल में हुई। चीनी यात्री ह्वेन सिंह के विवरण से पता चलता है कि हर्ष ने सौ गांवों को नालंदा के खर्च के लिए दिए थे। ह्वेन सांग नालंदा विश्वविद्यालय में रहकर अध्ययन किया था। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? नालंदा। अब छिहत्तर नंबर देखते हैं। मगध के किस परवर्ती शासक को असंख्य शत्रुओं का विजेता कहा जाता है? तो आंसर क्या होगा जाएगा इसमें? एक नंबर हो जाएगा कृष्णगुप्त। तो मगध के परवर्ती शासक कृष्ण प्रथम को अप्सर लेख में असंख्य शत्रुओं का विजेता कहा गया। कृष्णगुप्त का शासनकाल 510 ईस्वी से 525 ईस्वी तक था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कृष्णगुप्त। सतहत्तर नंबर का देखते हैं। निम्नलिखित का सही अनुक्रम बताइए। तो सही क्या हो जाएगा आंसर? सीरियली वाई ही हो जाएगा।
तो बताते हैं, इसका ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर जो होगा वो इसको छोटा कर देता हूँ। तो इसका पहला जो होगा वो हो जाएगा मगध नरेश बिंबिसार का देहावासन। कब हुआ था? चार सौ बिरानवे ईसा पूर्व। तो कौन है? एक नंबर हो जाएगा पहले। फिर है वर्धमान महावीर का देहावासन चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। फिर तीन नंबर हो जाएगा। फिर हो जाएगा पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व में। तो ये हो जाएगा आपको चार हो जाएगा, तो एक तीन चार हो गया। और फिर लास्ट में सम्राट वीरदत्त की हत्या एक सौ चौरासी ईसा पूर्व, तो ये दो नंबर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा एक तीन चार दो, तो एक नंबर हो जाएगा इसमें। अब अब अठहत्तर नंबर देखते हैं। प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म कहाँ हुआ था? तो बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य अनिरुद्ध, आनंद, उपाली, सारिपुत्र तथा मोगलायन थे। सारिपुत्र का जन्म नालंदा में हुआ था। निम्नलिखित का सही अनुक्रम बताइए। तो सही क्या हो जाएगा? उनासी। तो सही अनुक्रम इसका हो जाएगा पाटलिपुत्र में गुप्त राजवंश की स्थापना एक नंबर हो जाएगा। उसके बाद हुएन सांग की बिहार यात्रा दो हो जाएगा। तीसरा हो जाएगा आपको कर्नाट वंश के प्रभुत्व का अंत, फिरोज शाह का बिहार में। तो ये सीरियली बाई एक दो तीन चार हो जाएगा इसी के अनुसार। तो क्योंकि पाटलिपुत्र में गुप्त हो जाएगा सबसे पहले तीन सौ बीस, हेनसोंग है जो कि यात्रा है जो कि चार सौ ग्यारह में किया, कर्नाटक का तो अभी पता नहीं है, और फिरोज शाह का बिहार अभियान तो फिरोज शाह तुगलक वंश में आ जाएगा। तो इस तरह एक दो तीन चार हो जाएगा। प्रसिद्ध जीवक, प्रसिद्ध चिकित्सक जीवक किसके दरबार में रहता था? तो प्रसिद्ध चिकित्सक जीवक बिंबिसार के दरबार में सुशोभित था। बिंबिसार मगध के हर्यक वंश का शासक था। अवंती के राजा प्रद्योत रोग से ग्रसित थे। तब बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को अवंती भेजा और जीवक ने रोग का निदान किया। बिंबिसार ने अपने शासनकाल में अंग को जीतकर मगध साम्राज्य को मिला लिया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिंबिसार। अब इक्यासी नंबर देखते हैं। कौन सही सुमेलित नहीं है? तो बिंबिसार क्या हो जाएगा? हर्यक वंश सही है। काला शोक शिशुनाग वंश सही है। महापद्मनंद क्या हो जाएगा? नंद वंश का हो जाएगा। और धनानंद नंद वंश। तो आंसर क्या हो जाएगा? तीन नंबर ये गलत है। महापद्मनंद क्या हो जाएगा? नंद वंश का संस्थापक था। काला शोक किसरा, किसका उत्तराधिकारी था? किस वंश का? काला शोक किसका उत्तराधिकारी था? तो कौन व्यक्ति का था? तो शिशुनाग का उत्तराधिकारी कौन था? काला शोक। कालाशोक ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र स्थानांतरित की थी। इसी के शासनकाल में वैशाली में बौद्ध धर्म की द्वितीय संगीति का आयोजन किया गया था। इसमें बौद्ध संख्या हो गए थे महासंघिक तथा स्थविर दो संप्रदायों में बट गया था। तो ये क्या हो जाएगा? इसका आंसर दो नंबर हो जाएगा।
अब तिरासी नंबर देखते हैं। बौद्ध धर्म की महायान शाखा का ग्रंथ प्रज्ञा पारमिता को किस शैली की चित्रकला के चित्रों का आधार बनाया गया? तो ये क्या हो जाएगा? बौद्ध धर्म की महायान शाखा ग्रंथ प्रज्ञा पारता, पारमिता को पाल शैली की चित्रकला के चित्रों का आधार बनाया गया। तो क्या हो जाएगा? पाल, एक नंबर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन बिहार का प्राचीन राजवंश नहीं रहा है? कलिंग वंश बिहार का प्राचीन राजवंश नहीं रहा है। वर्तमान उड़ीसा प्रांत में प्राचीन काल का कलिंग राज्य बसा हुआ है। कलिंग उड़ीसा के दक्षिणी क्षेत्र में आता था। मौर्य सम्राट अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर अधिकार कर लिया था। हर्यक वंश, शिशुनाग वंश तथा मौर्य वंश बिहार के प्राचीन राजवंश हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? कलिंग वंश नहीं है। अब पचासी नंबर देखते हैं। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो इसमें गलत क्वेश्चन दिया हो। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो आंसर क्या हो जाएगा? अजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था। हर्यक वंश के शासक अजात शत्रु के शासनकाल में राजगीर की सप्तवर्णी गुफा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। इस संगीति में बुद्ध की शिक्षाओं को सूत पिटक तथा विनय पिटक में संकलित किया गया था। बिहार के किस, बिहार क्षेत्र की चर्चा किस साहित्यिक रचना में मिलती है? तो बिहार क्षेत्र की चर्चा शतपथ ब्राह्मण में मिलती है। गंगा घाटी का क्षेत्र जिसमें बिहार का क्षेत्र भी शामिल था, गंगा घाटी के क्षेत्र में स्थित जंगलों को आर्यों ने जलाकर काट कर साफ किया, इसकी चर्चा शतपथ ब्राह्मण में मिलती है। आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर। महाजनपद युग में पावापुरी किसकी राजधानी थी? तो फिर से आ गया, तो ये किसकी राजधानी थी? ये मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। महाजनपद युग में मल्ल गणराज्य की राजधानी पावापुरी एवं कुशीनगर स्थित था। इसका उल्लेख बौद्ध अंगुत्तर निकाय एवं जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में मिलता है। पावापुरी किस धर्म से संबद्ध स्थल है? तो पावापुरी जैन धर्म से संबंधित स्थल है। पावापुरी नालंदा जिले में स्थित है। इसी पावापुरी में महावीर का महापरिनिर्वाण लगभग बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में मल्लराज सहितपाल के महल में हुआ था। तो आंसर क्या हो जाएगा? जैन धर्म। नवासी नंबर देखते हैं। पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? तो 322 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गुरु चाणक्य की सहायता से धनानंद की हत्या कर मौर्य वंश की नींव डाली। मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य ने सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया था। यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर के राजदूत मेगास्थनीज ने चंद्रगुप्त की राजधानी पाटलिपुत्र की काफ़ी प्रशंसा की थी। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? चंद्रगुप्त मौर्य।
अब नब्बे नंबर देखते हैं। बिहार से प्राप्त मौर्य अभिलेखों की लिपि क्या है? तो क्या लिपि है? ब्राह्मी। इसके बारे में जानते हैं। मौर्य अभिलेखों में शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा पाकिस्तान के अभिलेख खरोष्ठी लिपि में उत्कीर्ण है। तक्षशिला एवं लघमान काबुल के समीप अफगानिस्तान में है। अभिलेख के किस लिपि में है? अरमाइक लिपि में उत्कीर्ण है। शेर ये कुना कंधार अफगानिस्तान में है। अभिलेख किस भाषा में लिखे हुए हैं? ग्रीक में उत्तीर्ण है। इसके अतिरिक्त सभी मौर्य शिलालेख, लघु शिलालेख, स्तंभ लेख एवं लघु स्तंभ लेख ब्राह्मी लिपि में उत्कीर्ण है। तो क्या हो जाएगा? मौर्यों का अभिलेख ब्राह्मी में है। अशोक ने अपने धम्म यात्रा के अंतर्गत बोध गया की यात्रा अपने राज्याभिषेक के किस वर्ष में की थी? तो ये हो जाएगा दसवें वर्ष में। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध के भीषण नरसंहार रक्तपात ने अशोक को युद्ध के स्थान पर धम्म विजय की नीति अपनाने को प्रेरित किया था। अशोक ने अपने धम्म यात्रा के अंतर्गत बोध गया की यात्रा अपने राज्याभिषेक के दसवें वर्ष में, तो क्या हो जाएगा? दसवें वर्ष। मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य था। मौर्य साम्राज्य का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। मगध के अंतिम नंद शासक को घनानंद को पराजित 322 ईसा पूर्व में पराजित कर चंद्रगुप्त ने मौर्य ने मगध पर अधिकार कर लिया। यूनानी ग्रंथों में चंद्रगुप्त के तीन नाम हैं, इसको ध्यान से सुनिएगा, सेंड्रोकोटस, एंड्रोकोटस और सेंड्रोकोटस। इसका क्या क्या नाम है? सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस। तो ये हो गया, चार नंबर आंसर हो जाएगा। अब तिरानवे, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री चाणक्य था। चाणक्य का अन्य नाम क्या था? विष्णुगुप्त था, कौटिल्य था। इसने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक की रचना की थी। अर्थशास्त्र क्या है? राजनीति पर लिखी गई पहली प्रमाणिक पुस्तक है। अशोक का धर्म क्या था? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अशोक का धर्म क्या था? नैतिक आचार संहिता था। अशोक ने अपनी प्रजा के नैतिक विकास के लिए जिन आचार संहिताओं का पालन की बात कही, उसे ही अभिलेखों में धर्म कहा गया। अशोक के दूसरे एवं सातवें स्तंभ लेख में उन गुणों का वर्णन है जो धम्म का निर्माण करते हैं। अशोक के धम्म की परिभाषा राहुलो बादसूत से ली गई है। भाब्रू लघु शिलालेख में भी अशोक के धम्म का उल्लेख मिलता है। मगध महाजनपद की राजधानी कहाँ कहाँ थी? राजगीर थी। महाजनपद युग में पावापुरी किसकी राजधानी थी? तो मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। तो महाजनपद में पावापुरी कहाँ थी? मल्ल गणराज्य की राजधानी। मल्ल कहाँ था? महाजनपद पूर्वी उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में स्थित था। पावा की पहचान आधुनिक पंडरौना से की गई है। संतानवे नंबर देखते हैं।
बिहार के में गुप्त शक्ति के संगठन का श्रेय किसे दिया जाता है? तो बिहार में गुप्त शक्ति का श्रेय चंद्रगुप्त द्वितीय को दिया जाता है। चंद्र चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में गुप्त साम्राज्य चरमोत्कर्ष पर था। बिहार में गुप्त शक्ति के संगठन का श्रेय चंद्रगुप्त द्वितीय को ही दिया जाता है। मेहरौली लेख से पता चलता है कि उत्तरी बंगाल का क्षेत्र जीतकर गुप्त साम्राज्य में मिला लिया गया था। इसके समय चीनी यात्री फाह्यान आया था। उसने चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल का विस्तृत वर्णन किया। अंठानवे नंबर, राजगीर के मणिनाग मंदिर में पत्थर पर खोदे गए गणेश, विष्णु तथा नाग नागिनियों के चित्र अंकित है। यह किस काल के हैं? तो ये किस काल के हैं? गुप्त काल के हैं। राजगीर के मणिनाग मंदिर में पत्थर पर खुदे हुए गणेश, विष्णु तथा नाग नागिनों के चित्र गुप्त काल के हैं। इसी स्थान पर गरुड़ पर आसीन भगवान विष्णु की मूर्ति पाई गई है, जो अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। गुप्तकालीन कला का सर्वोत्तम पक्ष उसकी मूर्ति कला है। इनकी अधिकांश मूर्तियों हिंदू देवी देवताओं से संबंधित है। तो आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर ए, तीन नंबर गुप्त काल। किस शासक ने स्वयं को लिच्छवी दौहित्र कहा है? ये पूछता है और गलत हो जाता है अक्सर अगर कंफ्यूज होने से। तो आंसर क्या हो जाएगा? निन्यानवे का दो हो जाएगा, समुद्रगुप्त। लिच्छवी दुहित्र किसको कहा जाता था? समुद्रगुप्त को कहा। समुद्रगुप्त लिच्छवी राजकुमारी देवी कुमार देवी से उत्पन्न हुआ था। समुद्रगुप्त के इतिहास को जानने का प्रमुख स्रोत उसका प्रयाग प्रशस्ति लेख है। इसी में उसे लिच्छवी दौहित्र कहा गया है और इस प्रशस्ति की रचना उसके संधि विग्रह हरिसेन ने की थी। समुद्रगुप्त के छह प्रकार के स्वर्ण सिक्के गरुड़ प्रकार, धनुर्धारी प्रकार, परशु प्रकार, अश्वमेघ प्रकार, व्याघ्रन प्रकार बिना वादन से इसके काल के इतिहास को जाना जाता है। अब अंतिम क्वेश्चन आज का है, चंद्रगुप्त प्रथम ने 320 ईस्वी में महाराजा धीराज की उपाधि कहाँ धारण की थी? तो कहाँ धारण की थी? पाटलिपुत्र में धारण की थी। चंद्रगुप्त प्रथम ने 320 ईस्वी में महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह करके आधुनिक बिहार एवं उत्तर प्रदेश के भूभागों को अपने अधीन कर लिया था। तो ये हो गए सौ का एक हो जाएगा। तो ये हो गए इक्यावन से आज सौ तक ये बिहार के प्राचीन इतिहास का प्रथम सीरीज था। ये द्वितीय सीरीज और तृतीय सीरीज में कल डालूँगा। तो आप लोग इस तरह सीरीज देखते जाएं। फिर उसके बाद मैं मध्यकालीन इतिहास का भी डालूँगा और जो बिहार के स्वतंत्रता संग्राम और ब्रिटिश साम्राज्य ब्रिटिश के समय में बिहार से संबंधित जो है वो पहले ही डाल चुका हूँ, उसको आप लोग देख सकते हैं सीरियली वाइज। तो धन्यवाद।